Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. So आज हम बात करने वाले हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, जहां पर आप इंडिया में किसी भी सिटी, विलेज, डिस्ट्रिक्ट, टाउन के रहने वाले हैं, आप इन अपडेट के लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। किस तरीके से अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी रिक्वायर्ड है, सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिटेल में कवर करने वाले हैं। स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से अप्लाई करना होगा ऑनलाइन, वो भी आपको यहाँ पर बताने वाली हूँ। तो वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, इसी तरह से चाहते हैं हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, ताकि अगली जो वीडियो आ रही है उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। बाकी इसके अलावा बहुत सारे डिपार्टमेंट है अलग-अलग, जिनमें अलग-अलग वैकेंसीज आउट कर दी गई हैं। उसके लिए आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.clory.com पर विजिट करके इंफॉर्मेशन लेकर अप्लाई कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वेबसाइट आप देख पा रहे हैं, गूगल पे आप टाइप करेंगे आपको पहले नंबर पर साइट मिल जाएगी। वहां अपने अकॉर्डिंगली आप वैकेंसीज को सर्च करके अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करना। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। इंस्टा पे फॉलो करना, इंस्टाग्राम पे फॉलो करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। FaceBook पेज को जो आप फॉलो करना, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ये सिर्फ पेजेस नहीं है, आपके लिए बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है। कोई भी छोटा अपडेट आता है एजुकेशन एंड एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड, सबसे पहले आपको मैं वहां पर ही अपडेट दे देती हूँ, तो जरूर से आप इसको फॉलो करना। ज़्यादा टाइम लेते हुए बात करेंगे डायरेक्टली इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी रिक्वायर्ड है, कौन कौन सी वैकेंसीज है जो आउट कर दी गई है, सारी चीज़ें ब्रीफ में कवर करेंगे। वीडियो को लास्ट में मैं आपको बताऊंगी स्टेप बाय स्टेप आपको किस तरीके से इस अपडेट के लिए अप्लाई करना है। वीडियो को लास्ट तक देखना और हाँ, प्यारा सा एक लाइक जरूर करना, आपका एक लाइक मोटिवेट करते हैं आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। तो देखिए, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में। यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको दो से तीन चीजें क्लियर करना चाहती हूँ। यहाँ पे आप किसी भी लोकेशन से अप्लाई कर रहे हैं, आपकी जो जॉब की लोकेशन है अक्रॉस इंडिया रहेगी, मतलब आपके नियर बाय आपको इसकी जॉब लोकेशन मिलने वाली है। इसी के साथ साथ वैकेंसीज बहुत सारी हैं और ये आपकी परमानेंट गवर्नमेंट जॉब रहने वाली है। बहुत सारे कैंडिडेट थे जो हमेशा पूछते थे कि आपकी वैकेंसीज कब आएंगी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से, वो भी परमानेंट पोजीशन के लिए। तो ये वैकेंसीज आपके लिए रिलीज कर दी गई हैं। सैलरी की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, सैलरी बहुत बढ़िया पे की जा रही है, जिसमें आपको 44,900 से 1,42,000 के अराउंड आपके यहाँ पर सैलरी आपको पे की जा रही है। तो उसके अकॉर्डिंगली आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे और यहाँ पर आप प्रिपेयर हो सकते हैं। यहाँ पे समझने की ज़रूरत है सिलेक्शन आपकी कैसे होने वाली, वो आप ध्यान से समझना, अदरवाइज एज अ फ्रेशर आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की वैकेंसीज है। इसी के साथ साथ और भी काफ़ी सारी वैकेंसीज आपको यहाँ देखने को मिल जाती है, जिसमें एक्साइज इंस्पेक्टर की है, ऑडिट ऑफिसर की है, असिस्टेंट की है, अकाउंटेंट, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की है, junior statistical officer, excise inspector, inspector and other vacancies यहाँ पर आउट की गई हैं। आप यहाँ पे किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, हर एक पोस्ट यहाँ पे परमानेंटली आपकी रहने वाली है। बेस्ट सैलरी आपको पे की जा रही है। आप जानते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट का ये डिपार्टमेंट है जहाँ पे आपकी डायरेक्टली हायरिंग होने वाली है और यहाँ पे मेल हो फीमेल हो दोनों यहाँ पर एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम एप्लीकेशन फ़ी की बात करें, फीमेल के लिए देखिए यहाँ पे कोई फ़ी आपको पे नहीं करनी होगी, मतलब यहाँ पे नील फी रहने वाली है। इसी के साथ मेल कैंडिडेट के जो अनरिजर्व कैंडिडेट है उनके लिए सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ रहेगी। ऑनलाइन आपको पे करना होगा, debit card, credit card, net banking से पे कर सकते हैं। इसी के साथ जो रिजर्व कैंडिडेट मेल कैंडिडेट है उनके यहाँ कोई फी नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट वो यहाँ अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है, सिर्फ ऑनलाइन करना है, आगे बताऊंगी कैसे आपको इस वैकेंसीज के लिए अप्लाई करना होगा। यहाँ पे हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप यहाँ पे एनी ग्रेजुएट है आप अप्लाई कर सकते हैं। मतलब क्या है कि आपने अपनी जो ग्रेजुएशन है किसी भी स्ट्रीम में पास आउट की हुई है आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आर्ट्स है, साइंस है, कॉमर्स है, किसी भी मतलब किसी भी डिसिप्लिन डिसिप्लिन में आप अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है एज लिमिट आपकी क्या रहने वाली है। तो देखिए यहाँ पे आपकी एज मिनिमम एटीन है, आप अप्लाई कीजिए। मैक्सिमम थर्टी टू है, आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। बट हाँ, एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पे एप्लीकेबल डेफिनेटली है। ओबीसी के लिए तीन साल का, एससी एसटी के लिए पाँच साल का एंड अदर्स के लिए एज पर नॉर्म्स आपको यहाँ पे रिलैक्सेशन भी प्रोवाइड किया जा रहा है। नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करें इंपॉर्टेंट डेट्स की, अप्लाई स्टार्ट हो चुका है। इसके लिए यहाँ पे एक मेंशन है, लेकिन थर्ड मई इसकी लास्ट डेट है अप्लाई करने के लिए। अब यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन पे क्लिक करके नोटिफिकेशन आप रीड कर सकते हैं। इसी के साथ साथ अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। पहले मैं आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन पे क्लिक करके दिखा देती हूँ। यहाँ पे आप आ जाएंगे सीधा एसएससी की ऑफिशियल साइट पे। ये जो वैकेंसीज है एसएससी सीजीएल के अंडर बेसिकली आउट की गई है। आप सब जानते हैं जितने भी गैजेटेड लेवल की वैकेंसीज होते हैं, ऑफिसर लेवल की वैकेंसीज होती हैं, वो सीजीएल के अंडर ही उसका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है। अगर मैं यहाँ पे अप्रॉक्स वैकेंसीज की बात करूँ सेवेंटी फाइव हंड्रेड है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अब अप्लाई देखिए आपको किस तरीके से यहाँ पे करना होगा। जब आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको यूजर नेम पासवर्ड मेंशन करके कैप्चा डाल के आप लॉगिन करके अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने पहले अपने आप को रजिस्टर किया हुआ तभी आप लॉगिन कर पाएंगे ना, आपको क्या पता यूजर नेम पासवर्ड क्या है। तो आपको पहले रजिस्टर हेयर पे क्लिक करना है। रजिस्टर नाउ के ये ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। आपको यहाँ पे तीन स्टेप देखने को मिलेंगे। देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे बेसिक डिटेल्स जो आप यहाँ पे देख पाएंगे वो आपको फिल करनी है। आपको बता देती हूँ किस तरीके से। एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आपको वो डिटेल्स जो यहाँ पे मेंशन नहीं है फर्स्ट वाले पेज में, जैसे कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, कौन से डिपार्टमेंट कौन सी पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हो, वो आपको यहाँ पे डेक्लेरेशन में आपको एक पैसेज आएगा उसमें आपको टिक कर देना है, मतलब टर्म्स एंड कंडीशंस इनकी होंगी, उसको रीड करके टिक करके सबमिट पे क्लिक कर देना है। इसी तरीके से बस अप्लाई करना है। तो यहाँ पे जो पहला स्टेप है जिसमें बेसिक डिटेल्स है वो अगर हम यहाँ पे बात करें किस तरीके से फिल करना है, तो यहाँ पे सबसे पहले आप यहाँ पे ऑप्शन देख पा रहे हैं डू हैव आधार, ठीक है। अगर आपके पास आधार कार्ड है आप येस करना, नहीं तो बाय डिफॉल्ट नो सिलेक्टेड है। फिर आधार नंबर लिखेंगे, वेरीफाई करेंगे Aadhaar number. Type of ID में यहाँ पे आपको अपनी आईडी सेलेक्ट करनी है, किस तरीके की आईडी आपके पास है, पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, डीएल है या अदर, ठीक है, जो भी है वो सिलेक्ट करके आईडी नंबर लिखना होगा। नेम मेंशन करना है, नेम को वेरीफाई करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना होगा। यहाँ पे एक चीज़ आप देख पाएंगे, have you ever change name, क्या आपने अपना नेम कभी चेंज करवाया करवाया है तो yes, otherwise by default no selected है। अगर करवाया है तो यहाँ लिखना होगा कि कौन सा चेंज कराया है, फादर नेम वेरीफाई करना होगा, मदर नेम वेरीफाई करना है, डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको अपने यहाँ पे डिटेल्स सेलेक्ट करनी होगी, मतलब आपने टेंथ से स्टार्ट हो जाना, टेंथ अपने कहाँ से कौन से बोर्ड से पास आउट किया वेरीफाई करना है, roll number again roll number verify करेंगे, कब पास आउट किया है, ठीक है, वो वेरीफाई करेंगे। देन आपको यहाँ पे अगर ऑप्शन आप देख पाएँ जेंडर आपको अपना सेलेक्ट कर लेना होगा, उसको भी वेरीफाई करेंगे। Next level of education qualification में आपको अपनी क्वालिफिकेशन का लेवल यहाँ पे मेंशन करना होगा, जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है। Contact number, verify mobile number, email ID verify करना होगा उसको। इसके अलावा स्टेट या यूटी ऑफ परमानेंट एड्रेस, सेव पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर देंगे सेव पे, उसके बाद आपका जो सेकंड स्टेप है ना वो आपके पास ये वाली ऑप्शन जो है वो हाईलाइट हो जाएगी, ये वाली जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कौन कौन सी डिटेल्स फिल करनी है, वो फिल करके आप सिंपली फ़ी पे करके आगे बढ़ के सबमिट पे क्लिक कर सकते हैं, आपका सक्सेसफुली अप्लाई हो जाएगा। अभी भी कोई आपका क्वेश्चन है कमेंट आप ज़रूर करना। बाकी रही सिलेक्शन की बात, तो यहाँ पे देखिए आपकी टू स्टेजेस सिलेक्शन होने वाली है। पहले आपका यहाँ पे टीयर वन एग्जाम होने वाला है, मैंने आपको सिलेबस इसका ऑलरेडी प्रोवाइड किया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ पर जो कैंडिडेट टीयर वन क्वालिफाई कर लेते हैं उनको टीयर टू के लिए इन्वाइट किया जाएगा, ठीक है। वो सिलेबस और एग्जाम पैटर्न आप अच्छे से देख लेना, उसको बेस बना के आपको तैयारी करनी है। मेरी तरफ से कोई हेल्प चाहिए कमेंट आप ज़रूर करना। चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। चलिए आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट अपडेट में मिलेंगे। Thanks For Watching.